कभी मंदिर, तो कभी पाटी मुख्या दे, तो कभी रोड शोग। मुख्यमंत्री अर्विन के ज्रिवाल 51 दिनों बाद तिहाड जेल से निकले। उसके बाद उनका चुनावी अभियान हर दिन तेज होता जा रहा है। तल्क टेवर और तुफानी अंदाज में वो लोगसमा चुनाब 2024 के पुचार प्रसार में खुद को जोग चुके है। हलाकी अब जो मुख्यमंत्री अर्विन के ज्रिवाल ने मोडी सरकार पर आरोप लगाए हैं, वो सवालों की खेड़ा है। नमश्कार, आप देख रहे हैं एचिया नियूज, मैं हूँ आपके साथ रंचना उपार्थियाए। एक सिटिंग मुख्यमंत्री के तौर पर अर्विन के ज्रिवाल के इल्जाम संसनी फैला रहा है। सोंबार की सुबह पार्टी के पाशचदो को संबोधिक करते हुए, मुख्यमंत्री अर्विन केजड़्यवाल ने सब को भावू तक कर दिया। इस दोड़ान मुख्यमंत्री ने केंद्र की मोधी सरकार पर आरोफ लगाते हुए कहा कि उन्हों ने अर्विंद केज्रिवाल की हिम्मत को तोड़ने की पूरी कोशिश की उन्हें जेल के अंदर आफमानित किया गया उनकी बेजज़ती हुए ऐसे में सुनिये अर्विंद के इनोंने मेरे को इंसुलिन ले दिया मेरी वाइफ मेरे से मिनने आया करती दी यह तो कानूनी रूप में अधिकार है हफते में दो मीटिंग आपको अपने परिवार से अलाउड है आप अपने परिवार से मुलाकात कर सकते हो एक दिन मेरी वाइफ को बना कर दिया इनोंने वो पंजाब के मुख्य मंतरी, होныйोंने भी चिठ्धी लिखी, पंजाब के डीजी पुलिस ने चिठ्धी लिखी, कि पंजाब के मुख्य मंतरी आ रहे हैं, आप कमरे के अंदर, दोनों को मिलवाने का इंधती लगां, मेरे सेल में два CCTV कैमरे लगा रखे थे थे, मैं मेरे CCTV कैमर को मोदी जी मॉनिटर कर रहे थे कि केजरिवाल कितने बजे उठता हूं कितने बजे लेटता हूं कितने बजे खाना खाता हूं क्या टीवी चैनल देखता हूं एक-एक मिनिट की 13 अफसरों के कमरे में 13 ओफिसर्स तो 13 लोग मॉनिटर करते थे रहे आपने अब भी सुना कि मिख्यमंत्री अर्विन के जिवाल ने देश के प्रधार मंत्री और उनकी सरकार पर कई गम फीरा रूप नगा ऐसे में आप इस पूरे मामने पर क्या कुछ कहेंगे कॉमेंट में लिखना ना पूँए सल्हाल के लिए इतना ही देखतरियत से न्यूस धरने बाद